अगर मैया वाला लाएं है तो हम लोग का मतलब पैसा सीड बेच करके और छादरों का सीड बेच करके आप पैसा कमा करके मैया को दीजिएगा और उसी के बेटे रोल पर घूरेगा यह कहीं का निया नहीं है आप हमको एक भी पूरूब दे दिजिए कि किसी शेट का भी स्कुष्चन रिपीट कर रहा हो तुम आज इवन अपना गुलाम रहेंगे ने तो यहां पर हात मता कर लेंगे भीडा सा है होए पागल कुत्व नहीं कटा है अभी जो खड़े हुए हम लोग क्या म्लें पागल हो चुके हैं ले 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 लेता कैंशल कर वाने के लिए रह लो अनदोलन फिर फिर लो एक मूर्ती मेरा भी लगा तो सीजेल के सामने नगर पालिका का रिजेल दस महीना से लटका हुआ है और सीजेल का बाइस को हुआ चोवीस को एंसर की दो बोल रहा है और दस दिर में रिजेल कौन सा मिली भगत है सरकार बेरो के रहे सम मिली हुगत है एक जाम देर है फिछले सब्सक्राइब करें तो उसको चुना में भपापा करवाएंगे उसे तरह मेरे उपर सर पर लाठी बर्दस्ती है उस तरह बपापा करेंगे चुना में पूरा जारगण में चार साल से हम लोग मांग कर रहे हैं लेकिन एक भी फैरी काम नहीं करा आपा रही है तो वहीं मु चुक है ठीक है तो इसको दबाने के लिए इंटरनेट ओफ कर दिया गया कि ताकि इसका भना किसी को ना लगे हर को बचे चाहेगा क्या पेपर इदर से लिग कर वामें उदर से नेट बंद कर वामें तो यह सी चमड़ेगा आप आप मार दीजे लेकिन जिंदा मत इस तर छोड़िये ने तो हम अगर आ गई है तो फिर आपको मतलब फिर बाता से उपर हो जाएगा फिर आप से हाथ जोड़के विंतिया गुंडान बदमास नहीं है जो इतने भीड देख रहे हैं सब पढ़े लिकें बेरोजगार सब सीड़ भीका हुआ है यह प्री पलानी है 21 से पहले सीड़ भीक चुका है राद मतलब राद सीड़ पचास बर कोश्चन बेशने का कोश्चन पचास बर प्रोटेस्ट होगा दोजार पचीस का मेरिटोरियस स्टुडेंट का जोब होना चाहिए सिद्ध्य नहीं तो गोली मारेंगे हम लोग जब सत्ता में बैट के लोग मलाई खाएंगे तो मलाई का पैसा कहां से पूरी तरह से जब तक सेंट्रल और जेंसी जाँच नहीं करें कि इस चीज को सेंट्रल एगनसी जो भी हो सीवी एडी इंकम टैक्स जो भी जाँच करें इस पहलू पे SIT आप बताओ कि 28 जनमरी का जो पेपर लिग हुआ था SIT है क्या रिपोर्ट हुआ SIT है क्या रिपोर्ट हुआ SIT है आज तक और रिपोर्ट निसो पाई मैंने क्यों गिरफतार हुआ नहीं हुआ कितना पैसा मनी ट्रेल कहा था SIT भी से करपाई इस पहे कुछ नहीं है कोई रिपोर्ट ने किया कौन सा ऐसा एक्जाम हो चुका है कि दस दिन में रिजल निकालने के लिए होड़ बसा हुआ GCC को नगर पालिका का रिजल 10 मैना से लटका हुआ और CGL का 22 को हुआ 24 को एंसर की दो बोल रहा है और 10 दिन में रिजल कौन सा मिली भगत है सरकार बेर्यों के लिए सम मिली होगत है बेचने नहीं जाएंगे तो नहीं राग मतलाब राग CGL राग आपी लोग के लिए तो इंटरनेट बंद करवाय गया था इसका तो पूरा परभाब पड़ेगा इसलिए इंटरनेट ओफ कर देते हैं जब तक इक्जाम होगा किसी को पता नहीं चलेगा बैया ये निरलाज बेसरम सरकार निठले सरकार इससे ना प्रासासन संभेले जा रही है इसलिए इससे कुछ होने जाने को है नहीं पूरे पांस साल गुजर गए हैं और लाक्ट के दो महिने में एक्जाम करा के लगते हैं कि सब बोट बेंक बतोर लेंगे तो ऐसा है नहीं सरकार की मनसा है नहीं यहां के बच्चों को नोकरी देने का सिर्फ और सिर्फ यह सरकार और उनके सगा यह आयोग पूरे भाराष्ट में लिप्त पूरी तरह से मलाई मार रहे हैं माफ्याओं से मलाई खा रहे हैं और कुछ नहीं इनसे कुछ होने जाने को होई नहीं अब टाइम बीत गया समय बीत गया है दोज़ार चोबिस के चुना में इसको दिखाना पड़ेगा अगर तुम जानताओं को राज के बच्चों को बेजगार छात्रों को ठकोगे छलोगे तो इसका क्या नतिजा हो सकता है यह हम लोग सभी दिखाने का काम करेंगे एक जाम रद होनी चाहिए तो रद हनी चाहिए कल चीहर में ने PC करके बुला था अगर पुकता सबूद है तो लाके दो हम जाच कराएंगे तो हमने देने आया है देने आया है बकाइदा मीडिया के सामने हम देना चाह रहे है तो फिर उनको क्या हो गिया है अब डर रही है डर क्यों नहीं है क्योंकि आयोग भी जान रहे है इसमें कौन लोग लिप्त है कितने बड़े लोग लिप्त है कितने बड़े बड़े मुर्गे फसेंगे सारे चीज पता है इसलिए लिपापोती करना चाह रहे है लेकिन आप कोई उमीद है नहीं ब्रद होनी चाहिए तो रद होनी चाहिए और अगले सरकार जो भी आएगा उसमें आपने अंदर करना चाह रही है जब जबढे चाहर हैं पूँच नहीं कर पहाई हूँ है एक महीन दू महीन है कोई क्या करते ही बताइद सुछने वाली पात है कोई भी समग सकता है इस चीज़ को जो पांच साल कारिकाल के अंदर कूछ नहीं कर पाया हो these इससी महीन में साव ले रहा है अगर यह जो है इन एजनसी से नहीं मिला हो था आज शात्रों का दर्द सुनता पीडा से आये हुए है पागल कुत्तने नहीं काटा है अभी जो खड़े हुए हम लोग क्या मुले पागल हो चुके है एक्जाम लेता है हर बार का वहीं स्तिति है कोई भी एक्जाम तरीकी से लें ले रहा है एक सरकार का मंशा है अभी मर्तेवखस सकत चाह रहेएं कि लोग को जौ्ड दिया जाए मुलें ठीक है दर्द सुनिये जूबाओं का अवाट सुनिये तब आपको भोट मिलेगा ने तो इसे कुछ नहीं मुलेगा आप तो भोट तो मिलेगा ही नहीं लेकिन अगर कुछ बढ़िया करना चाहते हैं तो पिछला पांस सालों में जो नहीं किया है अब जाके करवा दीजे इसक कर रहे हैं मजा लगा रहे हैं एससी और जीडी का आप को संदे रहे हैं उठा उठाके कहां का इंडिया है हम लोग पढ़े लिके आज बेवकुप बना दिया यहीं स्तिती हो गया है क्या करें अभी जैसे सी को संग्यान लेना चाहिए चात्रों का फीडित चात्रों का दर् सुनें जो ललका तैयारी करता है उप्रीविए सीयर का सब कोश्चन पढ़ता है हम सोचा लिए कि अब सब परिशा लिए और परेंडरा लिए जब सब्सक्राइब कर दो एक जामा देखके जब तुछारे को लड़का सेंटर वापर गूरोब करिवी सेंटर वाँ बैटा गले जैसे मैं लिए जैसे सीफोर परिचाथ यह सेंटर वाम में हमरा दोस्त बैटा गले हमरा गेड़ सो कोश्चन मिलो तीस कोश्चन तूह ले ले पहला दिन पहला दिन तो एकी स्थारी को किया नेट वाजल के आठ बजे बंद कर जब नेट अब 22 तारिक में जब यृ कान गल वहां तक 22 तारीक में क्या क्या वजब भॉर नेट बंकर गले जब आप जान रहे हैं कि नेट का अधिकार को मौली का लिकार घोसना किया गया है चलो बंकिये आप बहुत इमंदार नहीं हैं डेड़ सो दीन चलवां चल लिग लिए तो त कि लिए पर नेपाल वोडर के पर लिया है पतना के पर लिया है के लिए चला दुछार को आर दे दिए यह आर काखर हो जाए अब चकर में लिख हुआ अब लिक हुआ तो मानी अधिया जीख को सोचना चाहिए जरे कोई भी भारतिय संभीधान में माहिनता दे दिया है कि चलो कोई भी पढ़ा लिखा जरूई नहीं सासन चलाने के लिए लेकिन तो कर जो पढ़ा लिकल रहो है जब जैसे पढ़ा लिए क्वालिफाइज जब में कहा है कि सीजीलवा में हो सको है कि 10-20 कोहिशन रिपीट क कर रहा हो तो यहां पर आत्मता कर लेंगे कि हम गलत बोल रहे हैं हम मरने को तैयार है और में ना मन ले अपने दूर में रुख लेना अतने में ना रुख ले अबर यह कि कलके कलके अच्छा अबरी कलके अगर कोश्चन वा लीग होबो करते हैं तो अबर कि यह थर्ड फर्ष्ट पेपरवा के पास वाला कि माले लड़कों पढ़ाल होता है जो दिनराज पढ़के माले 90 परसेंट लेया हूँ है 90 परसेंट तो सो परसेंट लाना बसके बास नहीं लेकिन माले लेया हूँ है और पेपर वन में तो नाका रगड़ादव है काहें कि यह लड़का जैसे सीक तयारी करो है कहीं यूप यह सीक पेपर में नाच हुआ है तो मैं जब क्वाइल पेसेज रखलक हैं इंगलिस पेसेज हिंदी पेसेज सब इतना हाई लेवल का दिया कि सब लड़का के बहुंस पा जब कर वह गल्ती से पेपर 2 और 3 में 90 पर्सेंट लिया है तो पेपर 1 में उपास ना होता है कर गारेंटी है प्लिएंग मंघन सब्सक्राइब वर करें। तो मत लीजे आसा देखे रखें कि मैं इस बार एक्जाम होगा इससे पहले जन्वरी में दियें क्या यही काम तो नहीं बच्चा है कि एक्जाम देंगे दुसरा दिना के हाँ कैंसलेशन कराएंगे और दोही अजर वेकेंसी है इतना भीड़ाया सब बेवकूप नहीं है इसक पी में हम एक हजार को इंपोर्टेंट लिखके रखे हैं और यहां 145 बना के निकलता और बोलता ना पांच को भूल गये बाए ले अब पांच को भूल गये इसलिए एक सो पचास ने बना रहे हम 110 बना के सोच रहे थे कि एसो बनेंगा ना बीएसो और यहां माबाब साधी पूल दिजिए कि नहीं लेंगे छीजल इक्जाम कर वाने रचेल एक्जाम कर वाने के लिए और एक्जाम ले लेता किंसल कर वाने के लिए और फिर फेर लो हम दो इतना किंसी मोटें हम यह कहते हैं कि आपने पहले नियम लागू किया कि नेट बंकरवा दिया मान के चलिए साल भर में सालों बर एक्जाम होती रहती रहती है अप नेट बन करवाते रहे तो पर तो नेट को डाटा डलाना नहीं है अब कोर्लिंग डाटा डर्माना नेट नहीं चलेगा हर को यहीं सिट्म करेगा हर को पच़ेगा चाहेगा कि यहां पहुत रूसकुन सरकार से हैं सरकार के पर भोड, बिल्कुल नहीं दूँगा मैं हाँ परिषार्थी थे मेरा मेरा सेंटर पढ़ा था सराय के लाड निउ- चाहतर क्या करेगा तो क्या करेगा माले सबूत जुटाने के लिए माले लड़के लोग आए कि सबूत देंगा कहां निकल रहा है कोई बता यहां तूटा हुआ है पीछे एक्जाम इसी में दियें फिर अभी इसी में आया है क्या करें बता यह निकलते नहीं कोई आफसर लो हम लोग को दम पारदर्सी तरीका से परिच्छा चाहिए उसके बाद पारदर्सी तरीका से रिजल्ट और मेरिट चाहिए ताकि मेरिटोरियस स्टूडेंट लोग का इसमें चायन हो सके हमारा यही मांगे चुकि हर आठ साल से इसी परिछा के पीछे हम लोग परिशान हो ग करदेशाड इस पर फ़िछा को पारदर्सी तरीकों मेरी के लिए उसी को इसे एस हो गया भी खीम के लिए प्रिक्छा लिया घला विसके लिए चैनीज कि अपनतरीस साफ्रकां निलामि करका करते हैं, को सब्ढूले, हना संचिवनियम निल्लामी क्रक्षा से बोल रहे हैं एक भाईया योजना भी ला दीजिए ताकि 5000 नहीं वोले ते 2000 कमसे का हम लोगो दीजिए तब नराची में रहेंगे बेरोजगारी का अलम है जैसे बरसात आ गया है जम बन करके जब पानी पड़ जारा आप परसात क्या हल चाला है इसका समझें नहीं आता हमक सब्सक्राइब करता हूं कि संग्यान में जल से जल सरकार ले करके इस रिजाम को कैंसिल करें बेगदीगत भावना नहीं बताना चाहिए लेकिन मैं बताता हूं मेरा परखंड हुआ हजारी वक्जिला का ठीक रहने वाला हूं मेरे पास आज मेरे रहने के लिए घर भी नहीं है मैं आठ साल से इसी के लिए लगा हुआ हूँ अठारा बर जब इक्जाम डेट बढ़ाया गया तो मैंने हमेसा त्यारी किया कि सरकार अब लेगी अब लेगी पिता का ध्यान मेरा 2008 में हो गिया मा का पिछले साल मई में हो गया मां हमेसा पूछ देती बेटा हुआ हूँ इस तरह मैंने कई बार मैंने जो सरकार असवासन देती थी उसी के अधार पर मैंने अपने पेरेंट्स को था पिछले साल मेरे मां का देहांद भी हो गया मैं एकेला बच गया हूँ घर में मेरा कोई भी वेशान नहीं कि मतलब मेरा सपूर्ट भी ऐसे भाई वह लगे इस त दबाह हो हमारे उपर जीवन में लगता है मैंने सफाली नहीं हुआ अगर मैंने जूट बोलके पैसा भी कमाना चाहता है पजिस तीस त्राग पैंटिस लाग चालीस ज़रूर कमा लेता मेरे अंदर फिद्रत ही नहीं कि मैं जूट बोलू मैं सेशी का केंडिडेट रहा गो मतलब जूटा स्वासन देख करके छातरों का भविस नहीं बरबाद करें हैमन सुन से मेरा ही यह स्वासन है जो यह ओजना ला रहे है उठीक है आपका ही चुनावी मुद्धा हो सकता है मैया बपा जो भी लाइए अगर मैया वहला लाएं है तो हम लोग का मतलब पैसा सीड बेच करके आप ऐसा कमा करके मया को दीजिएगा और उसी के बैटे रोड़ पर घूरेगा यह कहीं के निया नहीं है अगर चुनावा करके तो इस तरह मेरे उपर सर पर लाठी बरदस्ती है उसतरह बपा पपा करें चुनावे पूरा जारकन में तरह हिमतना है जब हमको पो पुछ कर नहीं रहा हूँ जब राज के लिए अपने लोगों के लिए निकामा हूँ तो इसलिए मैं सोचा कि जादी मेरा भाई के अगर कोई सपोर्ट होता है तो हम सीना चाने के लिए त्यार हैं गोली खाने के लिए आप मार दिजिए लेकिन जिन्दा मत इस तरह छोड़ि हमारे अपको क्या लग रहा है यहां पर जो पैसां जो 30 लाग विसला कारा उसी स्मया यह जना में बाट रहे हैं तो उसकोलर शीप आदा है ना स्कोलर शीप रोग दिया क्या है कितने बिर्धा पेंसल रोग दिया गिया है इस बात है कि आप मेडिया बंद भू है आप जिसका बेटा कोई नहीं देता है तो कहां से करेगा इस चीज को सरकार को समझना होगा किसी का हक मार के किसी को आप इस तरह चलावा करका आप नहीं कर सकते